लोकतंत्र का महापर्व में अपनी हिस्सेदारी को लेकर अब सभी तैयार हो गए हैं, चाहे वह नेताजी हों या वोटर हों, अब बिल्कुल तैयार हैं चुनाव को लेकर, क्योंकि चुनाव की तिथियों का ऐलान हो गया है। अब यह आपको जानना होगा कि बिहार में इस लोकसभा चुनाव में, लोकतंत्र के महापर्व में कितने मतदाता हैं और उसमें कितने पुरुष हैं, कितने महिला हैं, कितने युवा हैं और कितने लोग पहली बार मत देंगे। यह तमाम चीजों को हम बताएंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. दोस्तों, चुनाव हो रहा है, जीत हार का फैसला भी चार जून को हो जाएगा। लेकिन अगर आप शिक्षक हैं, विद्यार्थी हैं, ग्रामीण हैं, नेताजी हैं, तो आपको यह भी समझना जरूरी होगा कि आखिरकार अपने बिहार में कितने मतदाता हैं, कितने वोट पड़ेंगे, क्या उसका फायदा होगा। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि बिहार के सात करोड़ सड़सठ हजार मतदाता वोट डालेंगे, अपनी सरकार को चुनेंगे। इस बार लोकसभा चुनाव में 18 से 19 साल के दस लाख तीन हजार एक सौ पचहत्तर युवा मतदाता पहली बार वोट डालेंगे। बिहार में आपको बता दें कि छियासठ हजार दो सौ तीस बूथ बनाए गए हैं राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में और 902 स्टैटिक सर्विसांग टीम का भी गठन किया गया है। बूथों पर शुद्ध पेयजल और रैंप की सुविधाएं भी मुहैया कराई जाएगी। आपको बता दें कि बिहार में लोकसभा चुनाव के दौरान सात करोड़ सड़सठ लाख सतहत्तर हजार सात सौ इकतीस मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। इसमें चार करोड़ एक लाख सतहत्तर हजार आठ सौ उनचास पुरुष मतदाता, तीन लाख पैंसठ पैंसठ लाख तीन लाख पैंसठ हजार संतानवे हजार छः सौ चौहत्तर महिला मतदाता और दो हजार दो सौ दो हजार दो सौ आठ थर्ड जेंडर मतदाता शामिल हैं। इस बार के लोकसभा चुनाव में 18 से 19 साल के दस लाख तीन हजार एक सौ पचहत्तर युवा मतदाता पहली बार अपना वोट डालेंगे। बिहार में 29 साल तक के एक करोड़ तिहत्तर लाख बीस हजार पाँच सौ छियालीस मतदाता वोट डालकर अपने प्रतिनिधि को चुनाव में प्रतिनिधि का चुनाव करेंगे। राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में छियासठ हजार दो सौ तीस बूथ बनाए गए हैं, जबकि शहरी क्षेत्र में ग्यारह हजार एक सौ बासठ बूथ बनाए गए हैं। सभी बूथों पर मतदाताओं की सुविधा के लिए शुद्ध पेयजल, बिजली, दिव्यांगजनों के लिए रैंप इत्यादि की सुविधाएं प्रदान की जाएगी। यानी कि तमाम चीजों पर ध्यान रखा जाएगा। लोकसभा चुनाव को लेकर सात सौ इक्यासी उड़नदस्ता टीम की गठन की गई है। लोकसभा चुनाव को लेकर सात सौ इक्यासी उड़नदस्ता का गठन किया गया है। वहीं 902 स्टैटिक्स टीम का गठन किया गया है, जो पुराने चुनाव के दौरान होने वाली गतिविधियों पर नजर रखेंगे, यानी कि चुनाव में जो कुछ हो रहा है उस पर वो नजर रखेंगे। आपको बता दें कि प्रदेश में पिछली बार भी सात चरणों में चुनाव हुआ था लोकसभा चुनाव का। बिहार में 2019 में भी सात चरणों में मतदान हुआ था। तब पहले चरण का मतदान ग्यारह अप्रैल को हुआ था और दूसरा 18 अप्रैल को, तीसरा 23 अप्रैल, चौथा 29 अप्रैल, पांचवा 6 मई और छठा 12 मई और सातवां चरण 19 मई को संपन्न हुआ था। पहले चरण में औरंगाबाद, नवादा, गया और जमुई में, जबकि दूसरे चरण में किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर और बांका में मतदान हुआ था। तीसरे में झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा और खगड़िया में, चौथे चरण में पांच चुनाव क्षेत्र दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर में और पांचवें चरण में पांच चुनाव क्षेत्र सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, सारण व हाजीपुर में चुनाव हुए थे। छठे में वाल्मीकि नगर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, वैशाली, गोपालगंज, सिवान व महाराजगंज तथा सातवें में नालंदा, पटना साहिब, पाटलिपुत्रा, आरा, बक्सर, सासाराम, काराकाट व जहानाबाद में मतदान कराए गए थे। किस चरण में कितने वोट पड़े, पहले चरण में आपको बता दें कि तिरपन से सात प्रतिशत, दूसरे में बासठ दशमलव नौ तीन प्रतिशत, तीसरे में इकसठ दशमलव दो छः प्रतिशत, चौथे चरण में उनसठ दशमलव तीन पाँच प्रतिशत, पांचवें चरण में सात संतावन दशमलव एक नौ प्रतिशत, छठे में अंठावन दशमलव पाँच छः पाँच प्रतिशत और सातवें चरण में इक्यावन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत मतदान हुआ था। वहीं हम आपको बता दें, इस बार मतदान मत, मत प्रतिशत बढ़ाने को लेकर कॉलेजों में भी अभियान चलाए जाएंगे और इस बार भी इस प्रतिशत को, वोटों के प्रतिशत के, मतदाता के प्रतिशत को बढ़ाने का ख्याल रखा गया है। लोकसभा क्षेत्रों में चरणवार चुनाव भी बता दें कि नामांकन जो है पहला चरण का वह 20 से 28 मार्च के बीच होगी। नामांकन पत्रों की जांच 30 मार्च को, प्रथम चरण की बात कर रहे हैं। नामांकन वापसी जो है 2 अप्रैल को होगी। प्रचार खत्म 17 अप्रैल को होगी और मतदान की तिथि 19 अप्रैल को। चार सीटें हैं, औरंगाबाद, गया, नवादा और जमुई। उसी प्रकार से दूसरे चरण में नामांकन 28 मार्च से शुरू होगी 4 अप्रैल तक। नामांकन पर्चा की जांच जो है 5 अप्रैल को होगी और नाम वापसी 8 अप्रैल को। प्रचार खत्म जो है 24 अप्रैल को होंगे और मतदान की तिथि यहाँ 26 अप्रैल है। पांच सीटें हैं, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया और भागलपुर व बांका। उसी प्रकार से तीसरे चरण की अगर बात कर लें तो यहाँ नामांकन का कार्य जो है 12 से 19 अप्रैल को होगी। नामांकन पत्रों की जांच 20 अप्रैल को और नाम वापसी 22 अप्रैल को होगी। प्रचार खत्म यहाँ 5 मई को होगी होगी और मतदान की यहाँ तिथि जो है मतदान होगा 7 मई को। यहाँ भी पांच सीटें झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा और खगड़िया है। उसी प्रकार से अगर चौथे चरण की बात कर ले तो अधिसूचना 18 से 25 अप्रैल, नामांकन पत्रों की जांच 26 अप्रैल, नाम वापसी ली जा सकती है उनतीस अप्रैल को, प्रचार खत्म यहाँ 11 मई को हो जाएंगे। मतदान की तिथि यहाँ 13 मई है। यहाँ भी पांच सीटें दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय और मुंगेर है। इसी तरह से पांचवें चरण की अगर बात कर ले तो नामांकन जो है 26 अप्रैल से 3 मई को, 3 मई तक। नामांकन पत्रों की जांच 4 मई को होगी और नाम वापसी 6 मई की। और यहां मतदान की जो तिथि है वह 20 मई है। पांच सीटें होगी, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर और सारण और हाजीपुर। छठे चरण में नामांकन 29 अप्रैल से 6 मई तक होंगे। नामांकन पत्रों की जांच जो है 7 मई को होंगे और नाम वापसी जो है 6 को और प्रचार खत्म 23 को होंगे और मतदान की तिथि जो है वह 25 मई है। आठ सीटें हैं, वाल्मीकि नगर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, वैशाली, गोपालगंज, महाराजगंज और सिवान।
उसी तरह से सातवें चरण और अंतिम चरण में जो है मतदान की तिथि एक जून है। नामांकन सात मई से चौदह मई तक होगा और नामांकन पत्रों की जांच जो है पंद्रह मई को होंगे। नाम वापसी सत्रह मई तक होंगे, सत्रह मई को होंगे। प्रचार खत्म यहाँ तीस मई को हो जाएंगे। आठ सीटें हैं, प्रचार खत्म तीस मई को होंगे और एक जून को यहाँ पर चुनाव होगा। आठ सीटें हैं, नालंदा, पटना साहिब, पाटलिपुत्र, आरा, बक्सर, सासाराम, काराकाट और जहानाबाद। तो तमाम चीजों को हमने आपने बता दिया। इस तरह की जानकारियों को लेकर आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए। कैमरे के पीछे हैं मिस्टर साहिल। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद।